नमस्कार दोस्तों, Arallywood पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट, इतना इंपॉर्टेंट कि सोच लीजिए, हमने तो आज अभी Arallywood पर सारी चीज़ बताया हुआ ही है, लेकिन पूरा का पूरा Loan Moratorium, Credit Card सारा चैप्टर ख़त्म कर दी, लेकिन ये सारी चीज़ बताए हुए, लेकिन फिर भी अभी इस वीडियो को देखने के बाद आप आपको मालूम चल जाएगा जो आखिर Loan Moratorium बहुत से लोगों की जो रिजेक्ट हो रही है, रिजेक्शन आ रही है, आखिर किस वजह से हो ऐसा हो रहा है। दूसरी बात जानेंगे दोस्तों जो आ, और दूसरा क्या है दोस्तों, रीस्ट्रक्चरिंग की जो रीस्ट्रक्चरिंग का जो मैटर है, आखिर बहुत से लोगों को रीस्ट्रक्चरिंग भी नहीं मिल रहा है। आखिर न तो Moratorium मिल रहा है न रीस्ट्रक्चरिंग मिल रही है। आखिर ऐसी कौन सी वजह है, ऐसी कौन सा रीजन है जिसके वजह से आपको Moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग नहीं मिल पा रही है। वीडियो को मिस मत कीजिएगा और Arallywood को आप इसलिए जानते हो क्योंकि मैं बिना सबूत का कोई बात नहीं करता। साथ ही साथ बात करेंगे वीडियो में बहुत बड़ी सबूत, लाइव सबूत आपको बताएंगे। वीडियो को पूरा देख लीजिए। हाँ, वीडियो को देखने के बाद शेयर ज़रूर कर लीजिएगा, और क्योंकि इस वीडियो को देखने से बहुत से लोगों को फ़ायदा होने वाला है, और जो लोग ये सोच भी रहे होंगे जो हमें तो मालूम ही है Moratorium इसलिए नहीं मिल रहा, रीस्ट्रक्चरिंग इसलिए नहीं मिल रहा, उसकी भी आंखें खुली की खुली रहने वाली है। क्योंकि इस वीडियो को बनाने से पहले हम लोग सोच रहे थे यार लाइव आके बता दें, देखते हैं लाइव लाइव के ऊपर बात करेंगे, चेक करते नोटिफिकेशन ऑन कर लेना, डिसाइड कर रहे हैं हम लोग आप लोगों को की जो समस्या है अपनी अपनी समस्या लिख लेना, आप बना बना लेना वर्ड में टाइप करके, फिर लाइव जब हम लोग आते हैं, आ, आने का कोशिश करते हैं टाइम निकालने का, फिर बात करेंगे डिटेल से। लेकिन इस सबसे पहले देखिए आखिर Moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग बैंक क्यों नहीं दे रहा है, ठीक है। और जबकि सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ कहा हुआ है, जो देखिए भारत सरकार, Finance मिनिस्ट्री, RBI सिचुएशन को असेस करके उस पर अप्रोप्रिएट डिसीजन ले सकती ले सकती है, ये बात आपको मालूम ही है। अब आते हैं आखिर मुद्दे की बात पर, आखिर बात क्या है। बात आगे करने से पहले दोस्तों बात करेंगे, यदि आप Arallywood पर फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर ले, वीडियो को लाइक शेयर को जो पूछना होगा। चलो वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी कभी फटाफट, और वीडियो को शेयर जरूर करें। बात करते हैं दोस्तों आखिर मामला क्या है। मामला ये है जो देखिए, सबसे पहले आप लोग गूगल पर Arallywood करके सर्च कर लेना और आप इस पेज पर आ जाइएगा। सर्च करोगे तो आपको यहाँ सर्च करते हैं, ये देखिए Arallywood की वेबसाइट ओपन हो गई, लिस्ट ऑफ बैंक एनबीएफसी ये इधर आ रहा है, इस पर टच करके ओपन कर लीजिएगा क्योंकि इसका अभी जरूरत पड़ने वाला है, ठीक है। और गलती से भी मत सोच, सोच लीजिएगा, तो आपको एक वीडियो का एक एक वर्ड यदि मेरा मिस कर दी आज की डेट में तो सोच लेना आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हो। पैर पे कुल्हाड़ी मारने का मतलब क्या हुआ, कालिदास जी वाली, ठीक है, जिस पेड़ के टहनी पर बैठे हुए तो उसी को काट रहे हैं यार, ठीक है, मतलब ये हो गया। कहने का मतलब क्या है दोस्तों, देखिए हम लोगों ने आप हम वेबसाइट, हम लोगों की जो वेबसाइट है उस पर भी अवेलेबल है। ज़रा दिखाते हैं आखिर मामला क्या है। मामला ये है दोस्तों, देखिए ज़रा मैं इसको बैक करता हूँ, सीधा बैक कर दिया मैंने आपको, आपके लिए बैक कर दिया, ठीक है। ये पेज ओपन हो गई। अब इस पेज को जैसे पेज जैसे ओपन हो जाता है दोस्तों, इस पेज को ओपन करने के बाद ध्यान से देखिएगा, क्योंकि मैं सीधा लेकर जाता हूँ आपको कहाँ मिलेगा ये सबूत। ये सबूत आपको मिलेगा, पेज को ऊपर कर लीजिए, ऊपर करते जाइए, ऊपर करते जाइए। इधर जिसको भी सॉल्यूशन चाहिए वो इधर पेड करके 1550 से व्हाट्सअप कर लीजिएगा, ठीक है। पेड सॉल्यूशन है, फ्री नहीं है। अब बात करते हैं यहाँ पर मामला क्या है। मामला ये है दोस्तों, ये देखिए, ये आपको दिख रहा है, लिंक दिख रहा है HDFC bank का, ठीक है। ये अप्लाई करने का, डायरेक्ट अप्लाई करने का लिंक है, ठीक है। इस पर ये अप्लाई जो नहीं किए वो कर लीजिएगा। एक दूसरे वाली जो लिंक है दोस्तों, HDFC bank moratorium extension restructuring, ध्यान से सुनिएगा, सभी बैंक NBFC यही पॉलिसी फॉलो करती है जो RBI ने कहा है, और HDFC ने ये सारी चीज़ साफ साफ लिख दिया है। सभी बैंक ये इसी के अनुसार RBI की ही पॉलिसी। लेकिन अब जो बात है वो हम आप बात दिखाते हैं। देखो देखो इसको ओपन कर लीजिए, टच करके ओपन हो गया, ये HDFC के पेज पर आ गए, ये हम लोगों की जो पेज है इस पर आ गए। अब यहाँ से आने के बाद पेज को ऊपर करते जाएंगे तो देख दे, देखो यहाँ पर क्या कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। देखिए आप लोग यहाँ पर देखिए HDFC का जो ऑफिशियल वेबसाइट है पॉलिसी का रीस्ट्रक्चरिंग Moratorium वाली, इस पर इसका लिंक हम लोगों ने यहाँ दे रखा है, ध्यान से देखिएगा। अब यही यहाँ जो आपको मिलेगा जानकारी, ये इसकी इसका स्क्रीनशॉट हम लोगों ने लगाया हुआ। ये देखिए, ये HDFC का ओपन हो गया restructuring two zero scheme of RBI। ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि अब जो मैं इस वीडियो में यहाँ से बताने वाला हूँ दोस्तों, आपकी आंखें खुली की खुली रहेगी और साथ ही साथ इसका समाधान भी है हम लोगों के पास, ठीक है जी, समाधान भी है। अब जरा मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ, फिर बात करूँगा आखिर बात क्या है। देखिए यहाँ पर क्या है, ये स्क्रीनशॉट हम लोगों ने लगाया हुआ है। Who is eligible for restructuring, मतलब क्या है, रीस्ट्रक्चरिंग किसको किसको मिलेगा, कौन कौन से रीस्ट्रक्चरिंग या Moratorium लेने के योग्य है, इसका मतलब इसका मतलब ये हुआ, ठीक है जी। अब चलते हैं दोस्तों, यहाँ पर आते हैं, ये डायरेक्ट लाइव वेबसाइट पर ही आ जाते हैं। ध्यान से देखिएगा, हम लोगों ने कई बार बताया हुआ है, हजारों लाखों बार बताया, क्योंकि वीडियो को तो जितने लोग देखें उतने बार बता, बता, बता दिए। देखिए सबसे पहली बात क्या है, ध्यान सुनिएगा, RBI ने रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क टू जीरो में कहा है जो आपका Loan अकाउंट, ध्यान सुनते जाइएगा, 31 मार्च 2021 तक क्या होना चाहिए, स्टैंडर्ड होना चाहिए। और स्टैंडर्ड का मतलब ये है जो आपका Loan की जो EMI है वो मार्च 2021 तक रेगुलरली पेड होनी चाहिए, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, रेगुलरली पेड होनी चाहिए। अब, अब, अब दूसरी बात क्या है यहाँ पर, ठीक है, बहुत से लोगों की का ये कंडीशन फुलफिल होता है स्टैंडर्ड वाली, ये कंडीशन फुलफिल होता है बहुत से लोगों का और बहुत से लोगों को रीस्ट्रक्चरिंग और Moratorium मिल भी रहा है और आप ही लोगों ने फीडबैक दिया था, लेकिन मामला यहाँ ख़त्म नहीं होता। अब, अब मामला क्या है यहाँ पर देखिए, सबसे पहले who is eligible for restructuring, यहाँ पर सी साफ साफ कहा है आपका Loan अकाउंट स्टैंडर्ड होना चाहिए, ठीक है, ये वाली बात हो गई। अब दूसरी बात, आपका जो इनकम है वो ड्यू टू कोविड नाइन्टीन की वजह से इम्पैक्ट होना चाहिए, ये सब तो सभी लोग, सभी लोगों को पता है। लेकिन जो मुद्दे वाली बात है जो बहुत से लोग अभी भी समझ नहीं पा रहे हैं और इस चीज़ को फोकस ही नहीं करते हैं, इस चीज़ पर कोई भी लगभग, मैं गारंटी देता हूं दोस्तों, लगभग नाइन्टी परसेंट, अ, ऐसे प-, प-, <clears throat> लोग हैं जो इस चीज़ को नहीं फोकस करते, ठीक है। अब जो बात इन्होंने बैंकों ने अपनी अपनी वेबसाइट पर कह रखी है और इस चीज़ को जब आप समझ जाओगे, और क्योंकि एग्ज़ाम में तो यही चीज़ आने वाला है, एग्ज़ाम में यही चीज़ आने वाला है, और जब आपको ये चीज़ मालूम चल जाएगा एग्ज़ाम में क्या आने वाला है तो फिर तो आप एग्ज़ाम ही क्रैक कर जाओगे, एग्ज़ाम ही पास कर जाओगे, टॉप कर जाओगे। तो बात यही है, इसी बात को समझिएगा जो मैं बात, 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 बात कर रहा हूँ यहाँ पर, किस कॉन्टेक्स्ट में Loan Moratorium, Restructuring और सुप्रीम कोर्ट, RBI, Finance ministry, ECL, ये सभी कॉन्टेक्स्ट के मैं, मैं बात कर रहा हूँ। देखिए, the reduction of income and its financial impact on the customer will be, ध्यान से सुनना यहाँ पर, customer will be reviewed by the bank, ध्यान सुनिएगा, रिव्यूड बाय द बैंक, यहाँ तक का मतलब साफ है, जो आपकी इनकम में जो कमी आई है और financial impact on the customer, यानी, आ, आ, कोविड नाइन्टीन की वजह से आपकी, अ, जो आपकी बिजनेस हो, जॉब हो, यानी फाइनेंशियली आप इम्पैक्ट हुए, प्रभावित हुए हो, उसको रिव्यूड किया जाएगा, यानी बैंक देखेगी उसको, एनालिसिस करेगी, उसको रिव्यू करेगी, ठीक है। बैंक बेसिस the, basis the क्या लिखा है यहाँ पर देखिए, डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट्स इन डॉक्यूमेंट्स और इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड, ठीक है, which does shows the drop, यानी क्या मतलब हो गया यहाँ पर, यानी आप जो अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करोगे बैंक एनबीएफसी के पास, जो मुझे दे दो भाई Moratorium, मुझे दे दो रीस्ट्रक्चरिंग, तो यहाँ पर कंडीशन RBI ने क्या लगाया हुआ है, कंडीशन ये लगाया हुआ है, यदि आपको Moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग चाहिए तो आपको आपके इनकम का डॉक्यूमेंट शो करना पड़ेगा, जो वो डॉक्यूमेंट ये प्रूफ करेगा जो आपकी इनकम बैडली इम्पैक्ट हुआ है, अफेक्ट हुआ है, ठीक है। यहाँ तक बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पर शोज the which does, देखो which does shows the drop in cash flow, cash flow वही बात जो मैंने बताया, इनकम आपकी कम हो गई है, ड्रॉप हुआ है cash flow due to COVID nineteen impact. अब ये कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट जो है दोस्तों, इसको समझना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर और बात क्या आती है, the bank will assess the viability. ये जो मैं बात बता रहा हूँ, अब जो मैं बात बता रहा हूँ, ये चीज मैंने कई बार बता चुका है, आज जो लोग रेगुलर देखते हैं उसको मालूम होगा। The bank will assess the viability of the customer, ये सुनो, देखिए, देखिए आप लोग, viability of the customer to pay the restructured EMI, ये बात समझ लेना, वायबिलिटी अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज है, इसको समझना पड़ेगा, ठीक है। Viability of the customer to pay the restructured EMI, ठीक है जी।
Basis the document provided before granting the before granting the restructuring, चाहे वो आपको Moratorium दे दे या रीस्ट्रक्चरिंग दे दे, है तो RBI का रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क में दोनों का जिन्न है। इसमें RBI का जो रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क टू जीरो है इसमें Moratorium भी है और रीस्ट्रक्चरिंग भी है। जब बैंक Moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग ग्रांट करेगी, before granting of this two relief, आप बैंक क्या करेगी, बैंक यही चीज़ देखेगी आपकी जो वायबिलिटी है EMI पे करने का, ठीक है, जो डॉक्यूमेंट के बेसिस पे बिफोर ग्रांटिंग the Moratorium, ये सब उसको चेक, चेक करेगी। अब एक चीज़ और यहाँ पर लिखा हुआ है, apart from the viability calculation, यानी यहाँ पर बात वही आ गई दोस्तों, फिर आ रहा है यहाँ पर वायबिलिटी कैलकुलेशन आ रही है। वायबिलिटी कैलकुलेशन मैं लाखों बार, हजारों बार, करोड़ों बार बता चुका हूँ, जो यहाँ पर वायबिलिटी जिसने भी एस्टेब्लिश कर दी उसको हंड्रेड, हंड्रेड परसेंट का Moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग उसको मिल चुका है, ठीक है, और वो, अ, आराम से अपना बिज-, बिजनेस और काम धंधा जॉब में लगे हुए हैं। तो इस चीज़ को समझिए बात को, बैंक हमेशा आप, आपकी जो वायबिलिटी कैलकुलेशन है इसी पर फोकस करती है, करती है, ठीक है जी। अब देखो the repayment track record, एक तो हो गया वायबिलिटी कैलकुलेशन, दूसरा repayment track record of the customers, ठीक है। अब इसको जरा मैं ऊपर करता हूं, कस्टमर्स यहां पर देखते जाओ कौन कौन सी पॉइंट है, viability calculation, repayment track record of the customer, और यहां पर देखो Credit ब्यूरो रिकॉर्ड्स। समझ रहे हो बात को, कितना सारा पॉइंट आ गया। और यहां पर देखिए क्या है, response given by the customer while availing the moratorium earlier will also be the factor in the restructuring decision. बताओ कितनी सारी चीजें लिखा हुआ है, आप समझ रहे हो बात को, समझो बात को। Again and while availing moratorium earlier, यदि आपने इससे पहले भी Moratorium लिया हुआ है उन सभी चीज़ों को बैंक चेक करेगी, कैलकुलेशन करेगी। अब, अब समझ लो इस बात को जो मैं बात बता रहा हूं, तो यदि आप इतनी सारी चीज़ें आपको आने वाली है, आपको मालूम चल गया एग्जाम में जो वायबिलिटी कैलकुलेशन कैसे करती है बैंक ये आपको मालूम चल गया, और रीपेमेंट ट्रैक रिकॉर्ड कैसे चेक होता है ये भी मालूम चल गया, और Credit ब्यूरो रिकॉर्ड कैसे चेक होता है ये भी मालूम चल गया, और ये भी मालूम चल गया बैंक जब कैलकुलेशन करती है तो वहाँ कौन-कौन से फैक्टर काम करता है, ठीक है, और Credit ब्यूरो यानी सिबिल रिपोर्ट जो चेक करती है वहाँ कौन-कौन सा फैक्टर काम करता है, ठीक है। तो आपको तो मालूम चल ही जाएगा, तो आप इन सभी चीज़ को दुरुस्त करोगे ना, ठीक है, क्योंकि ये वो ब्लैंकेट Moratorium नहीं है दोस्तों, ये है Moratorium और Restructuring under resolution framework two zero है ये, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको एक लाइन में समझिए डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, और ये चीज़ यहाँ पर बहुत से लोग इसीलिए साइड हो जा रहे हैं, पहले ही रिजेक्ट हो जा रहे हैं। यानी जब इस चीज़ को सम-, समझ लोगे आप तो आपको खुद लगेगा जो आप एग्जाम में पास होने वाले हैं या फेल होने वाले हैं या टॉप करने वाले हैं या जीरो बटा कुछ और होने वाला है, ठीक है। तो यही सब चीज़ आप समझिए, आपको समझिए बात को। तो अब यहाँ से उम्मीद करते हैं जो आपको मालूम चल गया होगा दोस्तों, जो लोगों का Moratorium और रीस्ट्रक्चरिंग का जो रिक्वेस्ट है वो क्यों रिजेक्ट हो जा रहा है, ठीक है जी। अब एक बार मैं आपको फिर से बताता हूँ यहाँ से मामला, ठीक है। तो अब यहाँ पर इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन ये है दोस्तों, जो आपने यदि मार्च 2021 तक आपकी EMI रेगुलरली पेड है और आपने किसी भी तरह का डिफ़ॉल्ट नहीं किया है, आपने पहले Moratorium 2020 में ब्लैंकेट Moratorium लेने के बाद आपकी EMI रेगुलर हो गई, ठीक है, और फिर ड्यू टू कोविड नाइन्टीन इन 2020 आपका इनकम जो है लॉस हो गया ड्यू टू द लॉकडाउन, ठीक है। तो इस केस में बैंक आपकी, आपको 100% Moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग देगा यदि आपका, आपकी EMI 1 सितंबर 2020 से लेके मार्च 2021 तक रेगुलरली पेड है। समझ गए बात को, इतनी सारी बातें मैंने बता दी, ठीक है। अब इससे ये भी एस्टेब्लिश हो जाता है जो आपका सिविल रिपोर्ट जो है दोस्तों वो गड़बड़ नहीं हुआ है, वो जो क्योंकि Moratorium लिया आपने 2020 में, तो Moratorium लेने के बाद सिविल तो ख़राब होगी नहीं, क्योंकि वहाँ तो जीरो जीरो जाएगी डीपीडी, ठीक है। और उसके बाद आपने सितंबर से आपने रेगुलरली पेड रिपेमेंट करना स्टार्ट कर दिया, फिर तो यहाँ ख़राब होने की कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, ठीक है। अब यहाँ से एक बात आती है दोस्तों, वायबिलिटी कैलकुलेशन। वायबिलिटी कैलकुलेशन क्या है इसको समझ लीजिए। यदि आपसे पूछा जाए आपकी इनकम वायबिलिटी कैसा रहने वाला है अगले एक दो साल में, ठीक है, अगले पाँच छः महीने में, यानी आपकी बिजनेस वायबल है या नहीं है, या यानी आपका जॉब वायबल है या नहीं है, इस चीज़ को समझिए। यानी आपने बोल दिया मैं, मैं जॉब करके पैसा दूंगा, मैं बिजनेस करके पैसा दूंगा, मैं जहां से होगा वो करके दूंगा पैसा, ये तो आपने बोल तो दी ना, लेकिन क्या इनका, इनके ये जो बोल रहे हो इसमें कोई दम है भी या नहीं है दम इसमें, ठीक है। तो ये दम कैसे प्रूफ करेगा जो आप जो बोल रहे हो इसमें दम है, तो ये ऐसे प्रूफ करेगा जो आप बैंकों के पास तो एक्सपर्ट लोग हैं ही, आप लोग तो जानते ही हो सारी चीज़ें, और आप खुद से भी सोच के देखोगे जो आप बोल रहे <laughs> जो आप बोल रहे हो इसमें कितनी सच्चाई है, कितना वायबल है, क्या ये बिजनेस सही में चलने वाली है या नहीं है, क्या आपका, आपको जॉब सही में मिलने वाला है नहीं है, जॉब मिलना, मिलने वाला है या नहीं है, ये भी बहुत सारे फैक्टर पे डिपेंड करता है। बिजनेस जो आप चल, जो बिजनेस आपकी चलेगी या नहीं चलेगी, ये भी बहुत सारे फैक्टर पे डिपेंड करता है, किस ने, नेचर ऑफ बिजनेस क्या है, ठीक, बहुत सारी वो फिर कभी बात है, देखो वीडियो बहुत लंबा खींचा जा रहा है, लेकिन कहने का मतलब यही है दोस्तों, जो बैंक यही देखती है जो आपका बिजनेस की जो वायबिलिटी है, इनकम की जो वायबिलिटी है, आ, वो उसको वो चलने में सक्षम है कि नहीं, यानी आपकी EMI, आप EMI पे करने में सक्षम हो या नहीं। यदि बैंक आपको रीस्ट्रक्चरिंग सपोज करो ग्रांट कर देती है, तो आपको आपकी जो EMI कम होगी, ठीक है, वो आपकी लोअर्ड EMI आप पे करो कर पाओगे कि नहीं पे, पे कर पाओगे, ये कैसे मालूम चलेगा? ये तो आपकी जो जॉब है या बिजनेस है, इनसे जो इनकम आ रही है इसी के बेसिस पे तो मालूम चलेगा जो आपको आप EMI पे कर पाओगे कि नहीं पे कर पाओगे, समझते हो? और आपको इनकम कहाँ से आएगा? जब आपको जॉब करोगे, जब आप बिजनेस करोगे, यानी बिजनेस आपकी या तो पहले से कम चल रही है तो आपकी इनकम कम आएगी, और वो इनकम इतना सफिशिएंट होगा जो आपकी जो EMI कम हो रही है आप इस कम EMI को पे कर सकते हो, ये तो इसी से मालूम चलेगा ना, चाहे जॉब करो या बिजनेस करो, ठीक है। तो बैंक इन सभी चीज़ों को एनालिसिस करने के बाद फिर ग्रांट करती है, ठप्पा लगाती है, मोहर लगाती है और फिर ग्रांट करती है जो आपको moratorium is granted, restructuring is granted और नॉट, ठीक है। इतनी सारी बातें हो गई। अब इतनी सारी बात बताओ, इतनी सारी बात एक दो मिनट के वीडियो में हो सकता है क्या? बताओ, नहीं हो सकता है। तो इतनी सारी चीज़ों को आपको बहुत माइन्यूटली आपको देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। अब अब ये चीज़ कैसे होगा? ये चीज़ दोस्तों तभी हो सकता है जब आपका कोई बिजनेस बंद हो गया और आपने कोई नया और अभी अभी के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मोस्ट डिमांडेड जो बिजनेस है वो आपने करने लग गई, कर रहे हो आप, ठीक है। तो वहाँ तो आपके अकाउंट में कैश फ्लो तो इंक्रीज होगा ही होगा, अकाउंट में पैसा वगैरह आपके पास आएंगे ही आएंगे। तो ये सभी फैक्टर डिपेंड डिसाइड करता है, डिसाइडिंग फैक्टर है जो आपका इनकम या बिजनेस वायबल है, और आपको यदि Moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग दे दिया जाता है तो आप अब बैंक या बैंकों की EMI Moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग लेने पर जो जितनी भी आपकी EMI बन रही है वो पे कर लोगे, और, और यदि Moratorium मिलता है तो जितने टाइम के बाद आपकी इनकम आना स्टार्ट हो जाएगा उतने टाइम के बाद आप पे कर लोगे। समझ गए बात को? इतनी सारी चीज़ दोस्तों आपको समझना पड़ेगा। यदि इतनी सारी बातें मेरी बात समझ समझ चुके हो आप तो फिर आपको Loan Moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग रीस्ट्रक्चरिंग से रिलेटेड जितनी सारी परेशानी है वो परेशानी इस वीडियो में आपकी ख़त्म हो चुकी है हंड्रेड परसेंट। वीडियो को कई बार इसको रिप्ले करके देखना, और मैं कोशिश करूंगा जब मुझे टाइम मिलेगा तो मैं लाइव आने का, फिर आप आपकी क्वेश्चन वगैरह लेंगे, आपका क्वेश्चन वगैरह लेंगे, क्वेश्चन वगैरह रेडी करके रखिएगा, और यदि नहीं तो हम लोग का प्रीमियम सॉल्यूशन ले लीजिए, व्हाट्सअप वगैरह कर लीजिए। और बिजनेस चलाना है, इनकम वायबल बनाने हैं तो हम लोगों के पास सॉल्यूशन है। बिजनेस बिजनेस करोगे तो बिजनेस के लिए बिजनेस वाला सॉल्यूशन है, अर्निंग आपकी अच्छी होगी, ठीक है, बिजनेस वगैरह चलेगा, पैसा वगैरह अर्निंग करोगे। और यदि इस चीज़ की हमारी गारंटी है जो हम लोग हम लोग जो आपको गाइडेंस प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, बिजनेस ग्रोथ से रिलेटेड आपकी इनकम इंक्रीज किस तरह से होगा, उसको यदि फॉलो करोगे करोगे तो आपको फर्स्ट डे जो है, फर्स्ट डे से ही आपको रिजल्ट हंड्रेड परसेंट दिखना मिलेगा। जितना लोग दूसरे लोगों को रिजल्ट नहीं मिलता है उतना रिजल्ट आपको हमारे सॉल्यूशन को लेने के बाद दिख मिल जाएगा। लेकिन हाँ, स्टार्टिंग है और पैसे वगैरह लगेंगे, खर्च होगा, लेकिन आपको काम भी यहाँ पर मिलेगा। और इन खुद सोचो ना यार, जब आपकी आप दुनिया आपको मालूम है जो कौन सा काम करने से क्या होता है और अर्निंग होती है नहीं होती है, तो जब आपको वो काम हम लोग आप करोगे, सीखोगे, तो फिर आपकी इनकम हो होनी ही होनी है। तो फिर दिक्कत परेशानी वाली बात क्या कहाँ रह जाती है, कहीं रह ही नहीं जाती है। तो अब यही बातें सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा, जो भारत सरकार, Finance मिनिस्ट्री, RBI, भारत सरकार बोले तो क्या, भारत सरकार बोले तो अभी देश हमारे देश में हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री कौन है, मोदी जी, मोदी जी हैं, और Finance मिनिस्ट्री, RBI, इन्हीं सब, ये सब क्या है, ये सब पॉलिसी मेकिंग, पॉलिसी में ये पॉलिसी बनाते हैं, पॉलिसी बनाते हैं, फिर RBI पॉलिसी बनाती है, फिर बैंक एनबीएफसी उसको इम्प्लीमेंट करती है। और हमारे देश में मालूम ही है डेमोक्रेसी है, तो सभी सभी देखो Finance मिनिस्ट्री अपने आप में इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन है, RBI इंडिपेंडेंट है। कहने का मतलब क्या है, हाँ सभी जो कंसर्न अथॉरिटी है किसी भी पॉलिसी को बनाती जब है तो सभी के समझ रहे हो बात को, सभी सभी जगह सभी लोग जान इन सभी चीज़ों को लेके मिल बैठ के विचार विमर्श करते हैं, फिर जाके ये। तो अब आप ये समझ चुके हैं जो अब बहुत से लोगों को Moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग क्यों नहीं मिल रहा है, और यदि किसी को मिला है तो उसको क्यों मिल गया, और यदि किसी को नहीं मिला है तो उसको क्यों नहीं मिला। दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं फिनिश। वीडियो देखने के लिए के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you. Video को लाइक कर लीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा, कुछ भी पूछना हो कमेंट।